बहुत दिन इंतजार के बाद फाइनली पोको ने ग्लोबल मार्केट पर लॉन्च कर दिया है उसका एम सीरीज का brand new smartphone Poco M4 Pro। और ये जो smartphone four G B sixty four G वाला वेरिएंट के साथ बहुत ही सस्ते में इंडिया पर आने वाला है। देखा जाए ये जो स्मार्टफोन जिस प्राइस में और जो स्पेसिफिकेशन के साथ आने वाला है, इंडिया पर पहले से मौजूद है रियलमी की तरफ से Realme 8s 5G smartphone. तो यहाँ पर बहुत सारा दोस्तों कंफ्यूज है ये दोनों स्मार्टफोन लेकर, क्या अभी मुझे Realme 8s को परचेस करना चाहिए ना POCO M4 Pro के लिए वेट करना चाहिए। तो ये दोनों स्मार्टफोन से कौन सा स्मार्टफोन बेस्ट रहने वाला है और कौन सा स्मार्टफोन आपको परचेस करना चाहिए, ये सब कुछ जानने के लिए वीडियो अब लास्ट तक जरूर देखते रहिए। हेलो गाइस, मैं हूं संजय, आप देख रहे हैं Mr. Sanjoy YouTube channel. स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो एक लाइक करना, उसी के साथ चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, नोटिफिकेशन बेल को जरूर ऑल में क्लिक करना। पहला मैं बात करना चाहूँगा दोनों स्मार्टफोन की स्पेसिफिकेशन के बारे में। तो चलिए देख लेते हैं कौन सा स्मार्टफोन सबसे अच्छा स्पेसिफिकेशन प्रोवाइड कर रहा है। बात किया जाए बिल्ड क्वालिटी एंड डिज़ाइन के बारे में। डिज़ाइन की तरफ देखा जाए तो मुझे जो पसंद आया है वो है Realme 8s का डिज़ाइन, क्योंकि ये जो स्मार्टफोन आता है पॉलीकार्बोनेट बॉडी के साथ, स्मार्टफोन के पीछे की तरफ ग्लॉसी फिनिशिंग भी रहने वाला है और यहाँ पर डुअल कलर ग्रेडियंट कलर भी देखने को मिल जाएगा। और पीछे की तरफ रहने वाला है triple camera setup, LED flash और रियलमी का branding. Side mount fingerprint sensor के साथ स्मार्टफोन आने वाला है। और फ्रंट साइड की तरफ देखा जाए तो लेफ्ट साइड कॉर्नर पर रहने वाला है पंच होल डिस्प्ले, डिस्प्ले का बेजल और नीचे जो चेन रहने वाला है बहुत ही छोटा। और यहाँ पर POCO M4 Pro ये जो स्मार्टफोन आता है पॉलीकार्बोनेट बॉडी के साथ, स्मार्टफोन के पीछे की तरफ सिंगल कलर देखने को मिल जाएगा और पीछे की तरफ रहने वाला है डुअल कैमरा सेटअप, पोको का ब्रांडिंग और एलईडी फ्लैश। यहाँ पर भी साइड माउंट फिंगरप्रिंट सेंसर रहने वाला है। और फ्रंट साइड की तरफ देखा जाए तो स्मार्टफोन आने वाला है सेंटर पंच होल डिस्प्ले के साथ, डिस्प्ले का बेजल और नीचे जो चेन भी बहुत ही छोटा रहने वाला है। यहाँ पर डिजाइन की तरफ देखा जाए तो मुझे जो पसंद आया है वो है Realme 8s का डिजाइन। तो आपको कौन सा स्मार्टफोन का डिजाइन पसंद आया है आप मुझे कमेंट में जरूर बता सकते हो। इसके बाद बात किया जाए दोनों स्मार्टफोन की डिस्प्ले के बारे में। डिस्प्ले का साइज के हिसाब से देखा जाए तो POCO M4 Pro थोड़ा सा आगे निकल जा रहा है, क्योंकि ये जो स्मार्टफोन आता है 6.6 inch full HD plus IPS LCD panel के साथ और यहाँ पर रहने वाला है 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट और यहाँ पर रहने वाला है वाइड वाइन एल का सपोर्ट और सेंटर पंच होल डिस्प्ले होने की वजह से यहाँ पर आप फुल व्यू डिस्प्ले का मजा ले सकते हो, कुछ भी दिक्कत नहीं आने वाला है। और यहाँ पर Realme 8s ये जो स्मार्टफोन आता है 6.5 inch full HD plus IPS LCD panel के साथ और यहाँ पर भी रहने वाला है 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट, डिस्प्ले का बेजल और नीचे जो चेन यहाँ पर भी छोटा रहने वाला है, यहाँ पर भी वाइड वाइन एल का सपोर्ट रहने वाला है। देखा जाए साइज के हिसाब से और पंच होल डिस्प्ले के हिसाब से आपको चूज करना है कौन सा स्मार्टफोन का डिस्प्ले आपके लिए बेस्ट रहने वाला है। अगर आपको सेंटर पंच होल डिस्प्ले पसंद है तो आप POCO M4 Pro की तरफ जा सकते हो। अगर आपको लेफ्ट साइड कॉर्नर पर पंच होल डिस्प्ले पसंद है तो आप Realme 8s की तरफ जा सकते हो। इसके बाद बात किया जाए दोनों स्मार्टफोन की चिपसेट के बारे में। चिपसेट की तरफ देखा जाए तो दोनों स्मार्टफोन आता है मीडियाटेक डायमेंसिटी की तरफ से 810 चिपसेट के साथ, जो कि एक ऑक्टा कोर चिपसेट है। इसका जो क्लॉक स्पीड रन करता है 2.4 गीगाहर्ट्ज़ में और ये जो चिपसेट बना हुआ है 6 नैनोमीटर पर, क्योंकि ये दोनों स्मार्टफोन के अंदर आपका जो फेवरेट गेम है मीडियम सेटिंग में बहुत ही आसानी से चल जाएगा, कुछ भी दिक्कत नहीं आने वाला है, लैग हैंग ओवर हीटिंग का इशू वगैरह नहीं आने वाला है। इसके बाद बात किया जाए दोनों स्मार्टफोन की कैमरा के बारे में। कैमरा की तरफ देखा जाए तो यहाँ पर सबसे अच्छा जो स्मार्टफोन रहने वाला है मुझे जो लगता है वो है Realme 8s। ऐसे भी Realme और Redmi का कैमरा की तरफ देखा जाए तो Realme का कैमरा थोड़ा सा बेटर निकलता है, तो उसके हिसाब से मैंने अंदाज़ लगाकर बताया Realme 8s का बेटर रहने वाला है। ऐसे भी वहाँ पर मेगापिक्सल और ज़्यादा सेंसर भी मिल जाएगा। Realme 8s ये जो स्मार्टफोन आता है पीछे की तरफ ट्रिपल कैमरा सेटअप के साथ प्राइमरी जो सेंसर रहने वाला है 64 मेगापिक्सल, उसी के साथ टू टू करके दो सेंसर रहने वाला है। और अब POCO M4 Pro ये जो स्मार्टफोन आता है पीछे की तरफ डुअल कैमरा सेटअप के साथ प्राइमरी जो सेंसर रहने वाला है 50 मेगापिक्सल, उसी के साथ 8 मेगापिक्सल रहने वाला है। और दोनों स्मार्टफोन आता है 16 मेगापिक्सल सेल्फी कैमरा के साथ। तो दोनों स्मार्टफोन की कैमरा मेगापिक्सल के हिसाब से देखा जाए तो मुझे लगता है दोनों स्मार्टफोन के अंदर सेम ही क्वालिटी आने वाला है, थोड़ा सा इधर उधर रहने वाला है। इसके बाद बात किया जाए ये दोनों स्मार्टफोन की बैटरी के बारे में। दोनों स्मार्टफोन आता है 5000 mAh battery के साथ और दोनों स्मार्टफोन इनबॉक्स आता है 33 वाट का फास्ट चार्जर के साथ। मान लो दोनों स्मार्टफोन के अंदर जो बैटरी बैकअप रहने वाला है एक दिन तक आराम से निकल जाएगा, एक यूजर को कुछ भी दिक्कत नहीं आने वाला है, क्योंकि दोनों स्मार्टफोन का डिस्प्ले का साइज सेम रहने वाला है और सेम चिपसेट के साथ दोनों स्मार्टफोन आ रहा है। इसके बाद बात किया जाए दोनों स्मार्टफोन के स्टोरेज वेरिएंट के बारे में। POCO M4 Pro ये जो स्मार्टफोन दो वेरिएंट स्टोरेज के साथ आता है, four G B sixty four G वाला वेरिएंट, उसी के साथ six G B one twenty eight G वाला वेरिएंट। और ऊपर Realme 8s ये भी स्मार्टफोन आता है दो वेरिएंट स्टोरेज के साथ, six G B one twenty eight G वाला वेरिएंट और eight G B one twenty eight G वाला वेरिएंट। उसी के साथ दोनों स्मार्टफोन आता है L P D D R four X RAM के साथ और जो स्टोरेज टाइप रहने वाला है U F S two point two, क्योंकि दोनों स्मार्टफोन के अंदर रैम का स्पीड और स्टोरेज का स्पीड बहुत ही फास्ट रहने वाला है। उसी के साथ दोनों स्मार्टफोन आता है इनबॉक्स एंड्रॉइड 11 के साथ। दोनों स्मार्टफोन के अंदर डेडिकेटेड सिम स्लॉट और 3.5 mm ऑडियो जैक भी रहने वाला है। तो ये तो था कुछ स्पेसिफिकेशन जो दोनों स्मार्टफोन के अंदर देखने को मिल जाएगा और आपको भी पता चल गया कौन सा स्मार्टफोन के अंदर अच्छा स्पेसिफिकेशन रहने वाला है। चलिए इसके बाद बात किया जाए दोनों स्मार्टफोन की प्राइस के बारे में। Poco M4 Pro global market पर जिस प्राइस में लॉन्च हुआ है, क्योंकि four G B sixty four G वाला वेरिएंट लगभग लॉन्च हुआ है सेवनटीन थाउजेंड रुपीज़ के आसपास अगर इंडिया मनी में कन्वर्ट किया है तो। लेकिन ग्लोबल मार्केट पर स्मार्टफोन का प्राइस अलग रहता है और इंडिया मार्केट पर स्मार्टफोन का प्राइस अलग रहता है। यहाँ पर काफ़ी सारा रूमर्स वगैरह चल रहा है या बहुत सारा इंटरनेट पर चर्चा चल रहा है। POCO M4 Pro का जो four G B sixty four G वाला वेरिएंट जब इंडिया पर आएगा इसका प्राइस रहने वाला है लगभग फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज़ के आसपास रहने वाला है और six G B one twenty eight G वाला वेरिएंट का जो प्राइस रहने वाला है सेवनटीन थाउजेंड रुपीज़ के आसपास। और वहाँ पर Realme eight S six G B one twenty eight G वाला वेरिएंट के साथ आता है एटीन थाउजेंड रुपीज़ के अंदर और eight G B one twenty eight G वाला वेरिएंट के साथ आता है ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ के अंदर। तो ये तो था ये दोनों स्मार्टफोन के बीच प्राइस। तो चलिए जान लेते हैं कौन सा स्मार्टफोन आपके लिए बेस्ट रहने वाला है और कौन सा स्मार्टफोन के लिए आपको वेट करना चाहिए। दोनों स्मार्टफोन के स्पेसिफिकेशन की तरफ देखा जाए तो इतना ज़्यादा डिफरेंस नहीं रहने वाला है। देखा जाए डिस्प्ले का साइज और डिजाइन में थोड़ा बहुत यहाँ पर डिफरेंस रहने वाला है और अंदर में दोनों स्मार्टफोन के अंदर लगभग सेम ही स्पेसिफिकेशन मिल जाएगा। जैसे प्रोसेसर सेम रहने वाला है, बैटरी सेम रहने वाला है और इनबॉक्स दोनों स्मार्टफोन सेम वाट का चार्जर के साथ आ रहा है। अगर आप अब भी स्मार्टफोन लेने के लिए सोच रहे हो, अगर आपको रियलमी का यूआई पसंद आता है, अगर आप रियलमी के लवर्स हो, तो मुझे लगता है अभी के टाइम में six G B one twenty eight G वाला वेरिएंट Realme 8s जिस प्राइस में आता है उस प्राइस में सबसे अच्छा स्मार्टफोन रहने वाला है। अगर आपका बजट है बहुत ही टाइट, क्योंकि अगर आपका बजट है फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज़ के आसपास, अगर आप पोको की लवर्स हो, अगर आप पोको की तरफ से एक पावरफुल फाइव जी स्मार्टफोन चाहिए तो आप जरूर वेट कर सकते हो POCO M4 Pro के लिए। POCO M4 Pro जिस प्राइस में आने वाला है मुझे लगता है उस प्राइस में ठीक ठाक स्मार्टफोन रहने वाला है। ऐसे भी मेरे हिसाब से और ये दोनों स्मार्टफोन से सबसे अच्छा जो स्मार्टफोन रहने वाला है वो है Realme 8s। क्यों बेस्ट है? क्योंकि यहाँ पर रैम जो वेरिएंट है वो आपको अलग से देखने को मिल जाएगा, क्योंकि यहाँ पर आप ज़्यादा रैम ले सकते हो। अगर आपका बजट थोड़ा सा ज़्यादा रहता है तो आप एट जी बी रैम की तरफ भी जा सकते हो। तो मुझे लगता है यहाँ पर मेरे हिसाब से सबसे अच्छा स्मार्टफोन रहने वाला है Realme 8s। तो आपको क्या लग रहा है कौन सा स्मार्टफोन आपके लिए बेस्ट रहने वाला है, आप मुझे कमेंट में बता सकते हो, क्योंकि सबका राय तो अलग अलग होता है। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। उम्मीद करता हूँ मैंने आपका सारे डाउट क्लियर कर दिया। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो एक लाइक करना, उसी के साथ चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, नोटिफिकेशन बेल को जरूर ऑल में क्लिक करना। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले फ्रेश वीडियो में, तब तक के लिए bye friends, take care friends.